सो हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं ionic compound के बारे में, ठीक है, ionic यौगिक और सहसंयोजक यौगिक के बारे में, Covalent compound. इससे पिछले वाले वीडियो में हम लोग ionic बंधन और सहसंयोजक बंधन के बारे में और उसके प्रकार के बारे में भी बात कर चुके थे, ठीक है। तो आइए आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि ionic यौगिक क्या है। कहते हैं कि जिस यौगिक में ionic बंधन होता है, ठीक है, जिस यौगिक में ionic बंधन होता है उसे हम लोग ionic यौगिक कहते हैं, है ना। तो ionic यौगिक को पहचानने का सबसे आसान तरीका है कि जो आपका दिया हुआ यौगिक रहता है उसमें सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि कोई metal है या नहीं, ठीक है। ionic compound को जांच करने के लिए क्या देखेंगे सबसे पहले कि metal है या नहीं। सबसे पहले उस यौगिक में, उस कंपाउंड में हम लोग metal ढूंढेंगे। यदि metal है, धातु है, और फिर उसके बाद अधातु या अधातुओं का समूह है, तो उसे हम लोग ionic यौगिक कहते हैं, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर NaCl, NaCl में क्या आपको जो Na है वो metal है, आपका धातु है, और जो आपको Cl हो गया वो आपका nonmetal हो गया, मतलब कि अधातु हो गया। तो इस कंपाउंड में, इस यौगिक में धातु और अधातु दोनों है, इसलिए क्या हो गया आपको, ये ionic यौगिक हो गया। अगला बात करते हैं हम लोग इसमें कैल्शियम क्लोराइड। कैल्शियम क्लोराइड में आपको कैल्शियम क्या है, धातु है, metal है, और क्लोरीन क्या हो गया आपको, अधातु, अधातु nonmetal. इसका मतलब इसके अंदर भी धातु और अधातु दोनों है, इसलिए ये क्या होगा आपको, ionic यौगिक होगा। अगला बात करते हैं हम लोग सोडियम क्लोराइड, सोडियम का हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसमें क्या आपको Na, सोडियम, सोडियम क्या आपको धातु, ठीक है। जबकि हाइड्रोक्साइड क्या हो गया, इसमें एक ऑक्सीजन है और एक हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोक्साइड जो है वो अधातुओं का समूह बन गया, ठीक है, इसलिए आपको ये आपको अधातु का समूह हो गया। तो जहां भी धातु और अधातु से यौगिक का निर्माण होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, ionic यौगिक कहते हैं, ठीक है, ionic compound कहते हैं। चलिए हम लोग बात करेंगे अब अगला सहसंयोजक यौगिक, ठीक है, वैसा यौगिक जिसमें सहसंयोजक आबंध हो। इससे पिछले वाले क्लास में हम लोग सहसंयोजक आबंध के बारे में पढ़ चुके हैं, एकल सहसंयोजक आबंध, द्विक सहसंयोजक आबंध, त्रिक सहसंयोजक आबंध, ठीक है, मतलब single covalent bond, double covalent bond and triple covalent bond, ठीक है। तो आप इसे मतलब इस, इस बंधन के बारे में, सहसंयोजक बंधन के बारे में जानने के लिए आप इससे पिछले वाले वीडियो में विजिट कर ले, ठीक है।
देखिए क्या हो गया आपको सहसंयोजक यौगिक कि जिस यौगिक में सहसंयोजक आबंध होता है उसे हम लोग सहसंयोजक यौगिक कहते हैं। तो सहसंयोजक जो आबंध था वो शेयरिंग वाला आबंध था, इसका मतलब कि परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों के साझा करने से जो आबंध बना वो सहसंयोजक आबंध बना, और यह आबंध जिस यौगिक में भाग लिया वो सहसंयोजक यौगिक हो गया। जैसे आप देखिए ध्यान से यहाँ पर, जैसे मैं हाइड्रोजन क्लोराइड, हाइड्रोजन क्लोराइड में हाइड्रोजन भी क्या आपको अधातु और क्लोरीन भी क्या आपको अधातु। इसका मतलब जो सहसंयोजक आबंध होता है और वो तो आपको अधातुओं के बीच बनता है, और उसी प्रकार से जो सहसंयोजक यौगिक भी होता है वो क्या होता है आपको अधातुओं के बीच होता है। ठीक है, तो यदि आपको सहसंयोजक यौगिक पहचानना होगा तो उसमें सबसे पहले देखिए कि केवल अधातु है या नहीं उसमें। यदि उस यौगिक में केवल अधातु का ही यौगिक बना हुआ है, इसका मतलब वो क्या होगा आपको सहसंयोजक यौगिक होगा। ठीक है, जैसे आप बात करें यहां पर नाइट्रिक एसिड में, नाइट्रिक अम्ल, इसमें हाइड्रोजन भी आपको अधातु, नाइट्रोजन भी अधातु और ऑक्सीजन भी अधातु। मीथेन में बात करते हैं हम लोग, अगर मीथेन में क्या है, कार्बन अधातु, हाइड्रोजन अधातु, ठीक है, मिथेनॉल या मिथाइल अल्कोहल इसका हम लोग कह सकते हैं इसको, मिथिल अल्कोहल, मिथाइल अल्कोहल। ठीक है, इसमें भी क्या है आपको कार्बन अधातु, हाइड्रोजन अधातु, ऑक्सीजन अधातु, हाइड्रोजन अधातु। तो जो केवल अधातुओं से यौगिक का निर्माण होता है वो होता है आपका सहसंयोजक यौगिक, Covalent compound. ठीक है, ये हो गया आपको। चलिए अब हम लोग बात करेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये हर साल आपको क्वेश्चन में इसकी बहुत अधिक वेटेज होती है, या तो आपका बोर्ड एग्जाम हो या आपके मिड टर्म एग्जाम हो, ठीक है, उन सभी एग्जाम में भी आपको इसका टेस्ट एग्जाम हो। आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक में अंतर। ठीक है, आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक में अंतर। देखिए हम इसको एक टेबल वाइज इसको अरेंज कर लिए हैं, आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक। इसमें आयनिक आबंध होता है, कहने का मतलब कि आयनिक यौगिक में क्या होता है आपको आयनिक आबंध होता है, सहसंयोजक यौगिक में क्या होता है आपको सहसंयोजक आबंध होता है। ठीक है, दूसरा पॉइंट, यह द्रवीय अवस्था में विद्युत का सुचालक होता है। कहने का मतलब द्रवीय या अक्वस फॉर्म होता है, जो जलीय विलयन होता है उसमें जो आपका आयनिक यौगिक होता है वो विद्युत का सुचालक होता है। अगर आप प्रैक्टिकली देखना चाहते हैं तो अगर सोडियम क्लोराइड में बात करते हैं, अगर उसका पानी की मात्रा ना हो तो उस सोडियम क्लोराइड में आपका विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, लेकिन जैसे ही उस सोडियम क्लोराइड में थोड़ा सा पानी की मात्रा अगर हम ऐड कर देते हैं तो विद्युत का सुचालक होता है, मतलब कि गुड करंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हो जाता है। ठीक है, तो क्या बोलेंगे हम लोग कि आयनिक यौगिक जो होता है वो द्रव द्रवीय अवस्था या जल, आपको जब जलीय विलयन के रूप में रहता है तो विद्युत का सुचालक होता है, जबकि सहसंयोजक यौगिक विद्युत का कुचालक होता है। जैसे अगर बात करो अल्कोहल विद्युत का कुचालक है, ग्लूकोज का बात करो, ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड का बात करो, है ना, आपका जितने भी सहसंयोजक यौगिक होते हैं वो सबके सब क्या होते हैं, आपको विद्युत का कुचालक होते हैं। अगला बात करते हैं, इसका द्रवणांक और क्वथनांक क्या होता है, अधिक होता है, क्योंकि आयनिक यौगिक जो होता है वो एक प्रकार के अट्रैक्शन फोर्स से बंधा होता है, जो कि वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स काम करता है, विद्युत स्थिर बल काम करता है प्लस और माइनस के बीच में, इसलिए इसका क्वथनांक और द्रवणांक दोनों उच्च होता है। जबकि सहसंयोजक यौगिक का क्वथनांक और द्रवणांक क्या होता है आपको निम्न होता है, ठीक है, क्योंकि यहां पर आपको साझा से बॉन्डिंग बनता है, ठीक है, और जैसे ही हीट दिया जाता है यौगिक को, सहसंयोजक यौगिक को, तो उसका बॉन्ड ब्रेक होता है, उसका आबंध टूट जाता है, ठीक है। अगला बात करेंगे, इसके परमाणुओं के बीच प्रबल आकर्षण बल होता है, जबकि इसके परमाणुओं के बीच क्या होता है, दुर्बल आकर्षण बल होता है। आकर्षण बल तो दोनों में चलता है, क्योंकि बॉन्डिंग के अंदर जो आकर्षण बल होता है वो एक परमाणु के नाभिक और दूसरे के इलेक्ट्रॉन के बीच में होता है, और ऐसे करके आपको बंधन होता है, ठीक है। जैसे हम बात करेंगे हम लोग NaCl, KCl, K2SO4, है ना, ये सबके सब क्या हो गया, आयनिक हो गया। और मैंने बोला ही आयनिक यौगिक पहचानने के लिए आप सबसे पहले क्या देखेंगे, उसमें एक धातु है कि नहीं है। जबकि अगर सहसंयोजक यौगिक की बात करना होता है उसमें क्या होता है, केवल अधातुओं का समूह होता है, ठीक है। तो इसे अच्छे से रिवाइज कर ले और मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो ऐसे ही वीडियो के लिए बने रहे हैं the_alpha classes के साथ। Thank you for watching.